बड़ी खबर इस वक्त की कि भारतीय जनता पार्टी के लीडरान को भी सरकारी अराजी खाली करवाने के लिए notice जारी कर दिए है। ये इस वक्त की बड़ी खबर है कि जम्मू कश्मीर में जहां नेशनल कॉन्फ्रेंस अपनी पार्टी व दीगर जमातों को notice जारी और सरकारी अराजी को खाली करवाने का अमल शुरू किया हुआ है, वहीं इस दौरान भारतीय जनता पार्टी के लीडरान को भी notice जारी किए गए हैं, जनाब सरकारी अराजी को खाली करवाया जाए। ये इस वक्त की बड़ी खबर कि साबिक वज़ीर जनाब अब्दुल गनी कोहली को भी इंतजामिया की तरफ से notice जारी कर दिया गया है और कहा है कि जनाब nursing college को जो है वो जल्द से जल्द सरकारी अराजी से हटाया जाए। ये इस वक्त की बड़ी खबर कि सरकारी अराजी को लेकर जहां पे जम्मू कश्मीर इंतजामिया की तरफ से लगातार जो है वो ज़िलाई इंतजामिया को अहकामात जारी किए हुए हैं और इस सिलसिले में ज़िला इंतजामिया की तरफ से भी उन सरकारी अराजी को खाली करवाने का अमल जो है वो जारी है। और इस दौरान जम्मू कश्मीर में ये देखने को मिल रहा था और लोगों की तरफ से ये कहा जा रहा था कि आप सिर्फ जो है वो अपोजिशन को कुचलने की बात कर रहे हैं, उनकी जो स्ट्रक्चर्स हैं उनको जो है वो डिमोलिश कर रहे हैं। और इस ज़िमन में लोगों की तरफ से और पार्टी के लीडरान की तरफ से, जो अपोजिशन के लीडरान थे उनकी तरफ से भी ये कहा जा रहा था कि आखिरकार भारतीय जनता पार्टी के लीडरान ने जो सरकारी अराजी के ऊपर कब्जा किया है, आखिरकार उन स्ट्रक्चर्स को आप जो है वो कब गिराएंगे। और इस ज़िमन में जम्मू की बात करें तो जम्मू में ज़िला इंतजामिया की तरफ से साबिका वज़ीर जनाब इंजीनियर अब्दुल गनी कोहली को भी एक notice जो है वो जारी कर दिया है और जिसमें कहा गया है जनाब सात दिनों के अंदर जो है वो आप सरकारी अराजी को खाली कर दें, वगरना इस ज़िमन में आपके खिलाफ कार्रवाई भी जो है वो अमल में लाई जाएगी। अगर आप स्ट्रक्चर को खुद डिमोलिश नहीं करेंगे तो आपको उसकी लागत भी जो है वो देनी पड़ सकती है और कार्रवाई भी जो है वो ज़रूर की जाएगी। लेकिन इस सिलसिले में जम्मू कश्मीर की बात करें तो जम्मू कश्मीर में सरकार की तरफ से, लेफ्टिनेंट गवर्नर की तरफ से एक बार पहले भी वाज़ेह कर दिया गया है कि जम्मू कश्मीर में किसी भी गरीब ख़ानदान को जो है वो नहीं छेड़ा जाएगा, उसके घर को जो है वो डिमोलिश नहीं किया जाएगा। लेकिन लीडरान की साथ साथ कई लोगों की तरफ से फिर भी जो है वो जम्मू कश्मीर हुकूमत की जो फैसला लिया गया है कि सरकारी अराजी को खाली करवाने के लिए, तो इस ज़िमन में लोगों की तरफ से लगातार जो है मुखालफत भी जारी है। लेकिन सरकार की तरफ से जो ठान ली गई है, फैसला जो है वो लिया गया है, उसको लेके किसी भी लीडरान को, किसी भी लीडर को जो है वो अब बख्शा नहीं जाएगा। ये इस वक्त की बड़ी खबर कि जम्मू कश्मीर इंतजामिया की तरफ से BJP लीडरान को भी बख्शा नहीं जाएगा, उनकी अराजियां भी पीला पंजा का शिकार बनेगी। और इस ज़िमन में जम्मू इंतजामिया की तरफ से वाज़ेह तौर पर साबिका वज़ीर इंजीनियर अब्दुल गनी कोहली को भी एक notice जारी कर दिया है और कहा गया है कि अपने सरकारी अराजी को खाली कर दे, वगरना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।